आज फिजिक्स इन फाइव मिनट्स में जो क्वेश्चन है, ये है मल्टीपल पुली का। सिंपल सा सवाल है, अगर आप सवाल देख पा रहे हैं तो। सवाल में दिख रहा है एक वेज है, उसके ऊपर एक ब्लॉक है स्मॉल एम का, वेज का मास कैपिटल एम है, और वेज अगर एक्सेलरेट करता है लेफ्ट साइड में स्मॉल ए एक्सेलरेशन से, तो जो ब्लॉक मास एम का है वो कितने से एक्सेलरेट करेगा? ऑब्वियस सी बात है वो डाउनवर्ड जाएगा, तो वो जो डाउनवर्ड जाएगा वो कितने एक्सेलरेशन से जाएगा, यही सवाल है हमारा, ठीक है। तो ये मल्टीपल पुली का सवाल है। मल्टीपल पुली के सवाल को बनाने से पहले एक छोटा सा कॉन्सेप्ट अगर आप समझ जाए तो ज़्यादा अच्छा होगा कि अगर मान लीजिए कहीं पे भी आपको इस तरह का कॉन्सेप्ट दिखता है, इस तरह का, कि मान लीजिए ये एक हमने पुली बनाया और ये एक बड़ा सा ब्लॉक इसमें कनेक्टेड है, यहाँ पे एक और पुली लगा दिया हमने जो इस ब्लॉक से कनेक्टेड है, और मान लीजिए और बड़ा ब्लॉक है, इतना बड़ा ब्लॉक, और यहाँ एक और पुली बनाया जो इस ब्लॉक से कनेक्टेड है। इसमें एक का मास कैपिटल एम और एक का मास स्मॉल एम है, तो कोई एक ब्लॉक नीचे जाएगा, कोई एक ब्लॉक ऊपर जाएगा। अगर ये जाएगा नीचे एक्सेलरेशन ए वन से, तो ऊपर जाएगा एक्सेलरेशन ए टू से। अब यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि अगर यहाँ टेंशन टी है, ये टी है, पुली हम मासलेस ले रहे हैं, सरफेस फ्रिक्शनलेस है, पुली मासलेस है, इनर्शिया का सवाल, ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया कोई यहाँ पे कॉन्सेप्ट नहीं है। इधर भी टेंशन टी, इधर भी टेंशन टी, और टी टी मिल के यहाँ बन जाएगा टू टी। देख रहे हैं आप, ये टी टी मिल के टू टी, पुली मासलेस है ना, तो downward force is equal to upward force, pulley massless है। इधर भी आपका बन जाए, इधर बन जाएगा आपका फिर से टू टी, ये भी टू टी, ये भी आपका हो जाएगा टू टी, और यहाँ पे आपका हो जाएगा ये वाला फोर टी, तो यहाँ पे भी हो जाएगा ये फोर टी, फिर ये फोर टी, और यहाँ पे भी फोर टी। तो गौर कीजिए आपका ये जो कैपिटल एम है इससे डायरेक्टली कितना टेंशन अटैच्ड है, फोर टी, टू टी और टी, यानी टोटल हो गया four T plus two T plus T, जैसे सेवन टी है ना। और छोटे वाले एम से, इस वाले से, छोटे वाले एम से, देख रहे हैं ये वाले से, इससे कितना टेंशन अटैच्ड है भाई, इससे अटैच्ड है मात्र आपका टेंशन अटैच्ड है वो है टी, तो इससे टी है। तो ट्रिक क्या है कि आपको टेंशन को एक्सेलरेशन से मल्टीप्लाई करना है। जैसे बड़े वाले का टेंशन कितना है, तो बड़े वाले का टेंशन है सेवेंटी, तो सेवेंटी को मल्टीप्लाई करेंगे उसके एक्सेलरेशन ए वन से, बीच में लगाना है माइनस, ठीक है, वर्क एनर्जी थ्योरम में कॉन्सेप्ट से जो आपको डायरेक्ट हम बोल रहे हैं। और दूसरे वाले का टेंशन है टी, जिसके साथ एक्सेलरेशन है ए टू, आपको हमेशा इक्वल टू जीरो करना है, किसी एक को प्लस किसी एक को माइनस, क्योंकि एक अपवर्ड जा रहा है एक डाउनवर्ड। जब ये राइट साइड जाएगा तो टी टी आपस में कैंसिल हो जाएगा, और इस बार आएगा seven A one is equal to A two, यानी A two is equal to seven A one, A two जो है वो सेवन ए वन होगा। मतलब अगर जो बड़ा वाला ब्लॉक एम दिख रहा है, अगर वो जाता है दो मीटर, तो छोटा वाला ब्लॉक जाएगा फोर्टीन मीटर, क्योंकि ए टू जो है वो सेवन ए वन है, एक्सेलरेशन सेवन टाइम्स होगा। ये बेसिक आइडिया अगर आप समझ गए हैं तो इसी बेसिक आइडिया को हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं इस सवाल में, जो अभी आपका सवाल देख रहे थे ना, ये सवाल में। तो इस सवाल को अब देखते हैं, जो सवाल हमारा था ये वाला दिख रहा है आपको, ये वाला सवाल जिसमें एक वेज है और मल्टीपल पुली है। तो चलिए इसको बनाते हैं। ये हमारा एक्सिस जैसा आपने बना लिया, ये तो आपका सरफेस का काम करेगा, लेकिन ध्यान रखें सारा सरफेस फ्रिक्शनलेस है। अगर हम ऐसे डॉटेड लाइन खींच रहे हैं तो भी आपको फ्रिक्शन नहीं मानना है। यहाँ पे आपका ये रहा एक वेज, वेज के ऊपर, वेज के ऊपर, वेज के ऊपर ये स्मॉल एम है, है ना, स्मॉल एम ब्लॉक है, वेज के ऊपर आपका ये रहा, और ये रहा आपका स्ट्रिंग जो कि यहाँ पे पहला पुली हमने कनेक्ट किया, दिख रहा है। और इसके बाद यहाँ पे आएगा ये, तो यहाँ पे एक और पुली कनेक्ट होगा, और उसके बाद यहाँ पे वही स्ट्रिंग आगे बढ़ेगा, और यहाँ पे एक और पुली कनेक्ट होगा, और यही आगे बढ़ेगा, और यहाँ पे भी एक और पुली जो डायग्राम में आपका गिवन है, फिर इधर भी एक और पुली, और उसके बाद फिर ये आगे बढ़ेगा। ये इसका सर्कल शेप लाने के लिए मुझे थोड़ा रुकना पड़ता है, और ये यहाँ पे आके लास्ट हो गया। तो गौर कीजिए आप, इस बार इस बड़े वाले वेज से, बड़े वाले ब्लॉक से कितना टेंशन डायरेक्टली अटैच्ड है। अगर गौर से देखा जाए तो डायरेक्टली अटैच टेंशन आपको कौन कौन दिख रहा है। यहाँ टेंशन टी है, इधर टेंशन टी है, यहाँ पे भी टेंशन टी है, यहाँ भी टेंशन टी है, इधर भी टेंशन टी जाएगा, यहाँ भी टेंशन टी जाएगा, यहाँ टेंशन टी, इधर टेंशन टी, इधर भी टेंशन टी, तो यहाँ पे मिल जाएगा आपको टू टी। गौर कीजिएगा यहाँ पे टू टी आ जाएगा, यहाँ पे टेंशन टी, यहाँ पे टेंशन टी, यहाँ टेंशन टी, यहाँ पे टेंशन टी, यहाँ पे टेंशन टी। तो अगर आप ठीक से देख पा रहे हैं ये वाला, तो आपको ये जो बड़ा वाला ब्लॉक दिख रहा था इस वाले में इधर साइड आपको दिख रहा है यहाँ पे टू टी, यहाँ पे टी और यहाँ पे टी। टोटल टेंशन कितना दिख रहा है तो four T, total tension four T है, और छोटे वाले में टेंशन टी है। इसका मतलब कि बड़ा वाला जो ब्लॉक है, बड़ा वाला ब्लॉक वेज जिसको करें बड़ा वाला ब्लॉक है, उसमें टोटल टेंशन लग रहा है फोर टी। तो हम क्या करेंगे, मान लो बड़े वाले ब्लॉक, छोटे वाले का एक्सेलरेशन हम लोग मान लेते हैं ए डैश, छोटे वाले का एक्सेलरेशन ए डैश, और बड़ा वाला जा रहा है इधर एक्सेलरेशन ए से। तो ट्रिक क्या सिखाया गया है, ट्रिक सिखाया गया है कि बड़े वाले में जितना भी टेंशन लग रहा है उसको उसके एक्सेलरेशन से मल्टीप्लाई करो, यानी फोर टी इंटू ए, बीच में क्या लगेगा माइनस, और छोटे वाले में सिर्फ एक ही टेंशन लग रहा है, देख रहे हैं आप, छोटे वाले में एक ही टेंशन है टी, इसको इसके एक्सेलरेशन से मल्टीप्लाई करो, इसका एक्सेलरेशन कौन सा दिख रहा है आपको ए डैश, तो टी जब ए डैश से मल्टीप्लाई होगा तो T into A dash equal to zero, उधर जाएगा तो टी टी कट जाएगा, A dash is equal to कितना ए आ गया four A, A dash is equal to four A. अब आप गौर करो, ये छोटे वाला ब्लॉक जो है ये बड़े ब्लॉक के ऊपर रखा हुआ है, इसका नीचे की ओर एक्सेलरेशन है फोर ए, नीचे की ओर एक्सेलरेशन है फोर ए, जो ए डैश का वैल्यू आया ना ये फोर ए आया, ये नीचे की ओर फोर ए है, लेकिन ये जिस ब्लॉक पे बैठा हुआ वो भी जा रहा है लेफ्ट साइड में ए एक्सेलरेशन से। अच्छा ये एंगल दिया हुआ है अल्फा, ये एंगल दिख रहा है आपको अल्फा, ये एंगल अल्फा, तो आपके हिसाब से उस हिसाब से हमको ये लग रहा है कि ये ब्लॉक जा रहा है नीचे फोर ए से और ये इधर जा रहा है आपको ए से, वही छोटा ब्लॉक दो एक्सेलरेशन हो रहा है डाउनवर्ड भी, और जिस पे बैठा है वो खुद जा रहा है लेफ्ट की ओर, तो ये भी जाएगा। और ये बीच का एंगल कितना बनेगा भाई, तो आपको साफ दिख रहा है डायग्राम में कि ये एंगल अल्फा है, यहाँ दिख रहा है ना ये एंगल अल्फा, तो जब ये अल्फा है तो ये एंगल भी अल्फा होगा, तो ये बचा हुआ एंगल ये वाला 180 माइनस अल्फा, ये 180 माइनस अल्फा, या आप बोलो pi minus alpha, pi minus alpha. तो यहाँ पे आपको दो वेक्टर साफ दिख रहा है, देखिए एक ए एक फोर ए, दो वेक्टर को ऐड करने का फॉर्मूला, अगर एक वेक्टर पी है एक वेक्टर क्यू है, दोनों के बीच का एंगल पता है तो ऐड करने का फॉर्मूला क्या होता है रिजल्टेंट का, under root P square plus Q square plus two P Q of what cos theta. यहाँ पे दो वेक्टर है ए और फोर ए, रिजल्टेंट का फॉर्मूला क्या होगा, नेट एक्सेलरेशन जिसको हम कहेंगे, उसका मैग्नीट्यूड बता रहे हैं, अंडर रूट ए का स्क्वायर प्लस फोर ए का square plus two times of A into four A into में कौन सा कॉस, यहाँ बीच का एंगल कितना है गौर कर रहे हैं, ये बीच का एंगल ये वाला पाई माइनस अल्फा है, यही एंगल की बात हो रही है, तो cos pi minus alpha, cos pi minus theta किस क्वाड्रेंट में आता है, सेकेंड क्वाड्रेंट में, सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो ये आ गया आपका five A square, four A square plus A square is five A square minus, अब कॉस पाई माइनस अल्फा क्या हो जाएगा, cos pi minus alpha is minus cos alpha, तो minus cos alpha four to जा eight A square cos alpha, ये हम, ओ सॉरी फोर का स्क्वायर तो सिक्सटीन होगा ना, सिक्सटीन प्लस ये seventeen, seventeen sorry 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 seventeen, seventeen A square दिखाई दे रहा होगा, उम्मीद है आपको, फिर भी हम यहाँ रब कर दे रहे हैं आपके लिए। तो ये हो जाएगा seventeen A square, four A का होल स्क्वायर था, हम सिर्फ ए स्क्वायर किए, फोर किए नहीं, तो ये हो गया seventeen A square minus eight A square cos alpha. और हमारा जो ऑप्शन है वो क्या क्या है वो देखते हैं। ऑप्शन क्या क्या था, ऑप्शन हमारा था, हाँ ये देखिए option number B seventeen under root seventeen minus eight cos alpha A, A क्यों, ए स्क्वायर का जो ए है रूट के बाहर निकाल दिया हमने, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए net acceleration is equal to A is equal to under root seventeen minus eight cos alpha और बाहर में ए स्क्वायर का रूट के बाहर ए, आंसर ये ए नेट है, ठीक है। तो फिर अब अगले वीडियो में देखेंगे अगला सवाल।